Hello friends, I am dr kamla upadhyay. आप सभी का tension gone notes चैनल में स्वागत है। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, अन्य लोगों के साथ शेयर करें और हमारी नई वीडियोस की जानकारी के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। स्टूडेंट्स, आज का लेक्चर actinomycetes पे है। ये मेडिकली इंपॉर्टेंट बैक्टीरिया है, ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया है। तो इस लेक्चर के अंदर हम इसके डिफरेंट फॉर्म्स को जानेंगे, इसकी हिस्ट्री जानेंगे, इसका कॉमन नेम जानेंगे, ओके, और इसके क्या-क्या कैरेक्टरिस्टिक फीचर हैं इसके बारे में जानेंगे। इसके अलावा ये हमारे लिए बेनिफिशियल है या हार्मफुल है इसके बारे में जानेंगे, और कुछ इसकी जो जीनस हैं जो हमारे लिए बेनिफिशियल जीनस हैं उनके बारे में जानेंगे। इसके साथ ही इससे हमें जो डिजीजेस होती हैं उसके बारे में भी आज के लेक्चर में हम जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। स्टूडेंट्स, आज का लेक्चर actinomycetes बैक्टीरिया पे है। तो इसके बारे में डिटेल में जानने के पहले चलिए इसको हम देख ले कि कैसा दिखाई देता है। ठीक है, तो यहाँ पे देखो आपको कुछ अलग-अलग स्पीशीज़ के यहाँ पे आपको actinomycetes बैक्टीरिया यहाँ पे दिखाए गए हैं। तो जैसे फर्स्ट में आपको दिखाया गया है स्ट्रेप्टोमाइसिस, और सेकंड पिक्चर में आप देखिए actinomycetes बैक्टीरिया का एक ये पूरा आपको कॉलोनी फॉर्म में दिखाई दे रहा है। तो इस वजह से पाउडरी फॉर्म में ये इस तरह का आपको दिखाई देता है किसी कल्चर में, अगर इसको किसी लैब में अगर इसको कल्चर किया होता है या जहाँ पे भी ये होता है तो इस तरह का दिखाई देगा। और इसके अलावा थर्ड फिगर में आप देखिए scanning electron micrograph of Actinomyces israelii यहाँ पे दिखाई गई है। तो आप देखिए कुछ फंगस लाइक आपको ये बैक्टीरिया यहाँ पे दिखाई दे रहा है ब्रांचेस के साथ में, अपनी माइसीलियम के साथ में, उस तरह का आपको ये स्ट्रक्चर इसका दिखाई देता है। तो ये डिफरेंट स्ट्रक्चर्स हैं actinomycetes के। आइए अब इसका थोड़ा इंट्रोडक्शन जाने कि इसको फर्स्ट टाइम किसने ऑब्जर्व किया। तो ये जानने के पहले हम देखते हैं कि जो actinomycetes जो ये नाम दिया गया है ये क्यों दिया गया है। तो ग्रीक में एटकिस का मतलब है रे और माइक्स का मतलब है फंगी। ओके, तो इस वजह से इनका नाम रे फंगी भी है, क्योंकि ये फंगस लाइक ये बैक्टीरिया हैं, ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया हैं, फिलामेंटस हैं, और इसी वजह से क्योंकि ये फंगस लाइक हैं तो इनको कई बार इनको, अ, बैक्टीरिया और फंगाई के बीच की कनेक्टिंग लिंक भी इन्हें कहा जाता है। और फर्स्ट टाइम actinomycetes को जो है डिस्क्राइब किया फर्डिनांड कॉन ने 1875 में। ओके, और इन्होंने इस फिलामेंटस बैक्टीरिया को इन्होंने ह्यूमन लैक्रिमल डक्ट जो कि आई की एक डक्ट है वहाँ पे इन्होंने इसको ऑब्जर्व किया और उस टाइम पे इन्होंने इसका नाम दिया स्ट्रेप्टोथ्रिक्स फोइरिस्टेरी। ओके, यानी कि स्ट्रेप्टोथ्रिक्स फोइरिस्टेरी उन्होंने ये नाम इसको दिया, जिसे कि बाद में सीओ हर्ट्ज ने 1878 में इस ऑर्गेनिज्म का नाम उन्होंने रखा, क्योंकि उन्होंने इसको ऑब्जर्व किया था बोवाइन लम्फी जॉब्स में उन्होंने इसको ऑब्जर्व किया और उन्होंने इसको एक्टिनोमाइसिस बोविस के नाम से इन्होंने इसको आइडेंटिफाई किया। ओके, और इन्होंने ये टर्म दिया और ये टर्म का मतलब है, एक्टिनोमाइसिस का मतलब ही है रे फंगस। ओके, तो यहाँ से इसका नाम रे फंगाई पड़ा क्योंकि ये फंगस की तरह दिखने वाला ये बैक्टीरिया है इस वजह से। और ग्रीक में अभी भी इसको रे फंगी के नाम से ही जाना जाता है। और अगर हम इसके हैबिट एंड हैबिटेट की बात करें तो ये मोस्टली ये स्पोर लाइक या ये वेजिटेटिव फॉर्म में रहने वाले, जैसे प्लांट्स रहते हैं अलग अलग फॉर्म्स में, तो उसी तरह से ये इनका भी हैबिटेट कुछ इसी तरह का है। ये सॉइल में पाए जाते हैं, ये एक्वाटिक एनवायरनमेंट में जहाँ पानी वाली जो जगह हो वहाँ पर ये पाए जाते हैं। इसके अलावा जहाँ पे प्लांट लीटर होगा, सड़ा गला जहाँ पे प्लांट्स के पत्ते होंगे वहाँ पे भी ये पाए जाते हैं। इसके अलावा जहाँ पे डिकम्पोजिंग हो रही होगी किसी चीज़ की तो वहाँ पे भी ये पाए जाएंगे। इसके अलावा ये फूड फूड प्रोडक्ट्स में भी पाए जाते हैं। ओके, और इन सभी के अलावा ये प्लांट से, एनिमल से या मैन यानी कि ह्यूमंस में ये मिलने वाले बैक्टीरिया हैं। यहाँ पर आपको लैक्रिमल ग्लैंड या जो लैक्रिमल डक्ट है वो दिखाया गया है। देखिए जहाँ पे वन लिखा हुआ है तो यहीं पे जो जिन्होंने इसको फर्स्ट टाइम ऑब्जर्व किया फर्दिनानंद कॉन ने, तो उन्होंने यहीं पे इस बैक्टीरिया को फर्स्ट टाइम ऑब्जर्व किया था। ओके, तो इसी वजह से इन्होंने इसका नाम दिया स्ट्रेप्टोथ्रिक्स फोइरिस्टेरी। ओके, तो इन्होंने इसका ये नाम दिया जिसे कि लेटर ऑन किसने, मैंने बताया था किसने चेंज किया, सीओ हर्ज ने, और इन्होंने इसका नाम दिया था एक्टिनोमाइसिस बोविस। आइए अब इनके कुछ जनरल फीचर्स देख लें, यानी कि कुछ कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स जो इनमें पाए जाते हैं। तो सबसे पहले है जैसे actinomycetes, ये बैक्टीरिया यूनिसेलुलर बैक्टीरिया होते हैं और इनको सिर्फ actinomycetes ही ना कह के इनको एक्टिनोबैक्टीरिया भी कहा जाता है। और इनमें जो इनका जीनोम है ना उसमें ग्वानिन प्लस साइटोसिन इसकी मात्रा सबसे ज़्यादा होती है, यानी कि जी प्लस सी जो है ये कॉम्बिनेशन इनमें बहुत ज़्यादा मिलता है और ये ग्राम पॉजिटिव फिलामेंटस बैक्टीरिया है। ओके, और ये फिलामेंटस क्यों है? क्योंकि इनमें माइसीलियम लाइक स्ट्रक्चर इसमें प्रेजेंट रहता है, जैसे कि वो स्लेंडर एंड ब्रांच रहते हैं, यानी कि ओके, तो ये ब्रांच एंड स्लेंडर स्ट्रक्चर जो कि माइसीलियम लाइक स्ट्रक्चर है, तो इस वजह से ये फिलामेंटस बैक्टीरिया की तरह ये हमें दिखाई देते हैं। और इसके अलावा इनमें जो ये फिलामेंट्स हैं इनमें म्यूमेरिक एसिड होता है। ओके, तो ये बात आपको याद रखनी है कि फिलामेंट्स में म्यूमेरिक एसिड होता है। और अगर हम इनकी मॉर्फोलॉजी को अगर हम रिजेंबल करें तो ये फिलामेंटस फंगी के साथ में काफ़ी मिलते जुलते हैं, तो इसी वजह से इनका नाम मैंने आपको पहले भी बताया कि रे फंगी इनको कहा जाता है। और कुछ तो इनमें मोल्ड से रिजेंबल करते हैं और ये जो मोल्ड्स हैं ये एसेक्सुअल स्पोर्स के थ्रू ये Reproduction करके ये अपना अपने आप को ये मोल्ड फॉर्म में ये प्रेजेंट करते हैं। ओके, और इसके अलावा ये टेरेस्ट्रियल फॉर्म के हो सकते हैं, ये एक्वेटिक फॉर्म में रह सकते हैं। और अगर हम इनका साइज देखें तो ये इन फिलामेंट्स का जो साइज है वो 0.5 से लेके 1.0 माइक्रोमीटर हो सकता है डायमीटर में, और कई बार तो ये ये भी हो सकता है कि 2.0 माइक्रोमीटर तक भी ये पाए गए हैं। ओके, और इसके अलावा बहुत सारे जो ये एक्टिनोबैक्टीरिया हैं ये मेडिकली इम्पॉर्टेंट और इकोनॉमिक इकोनॉमिक सिग्निफिकेंस है इनका हमारे लिए, क्योंकि कमर्शियली भी जो है ये हमें बहुत लाभ ये पहुंचाते हैं एक्टिनोबैक्टीरिया। और एक्टिनोबैक्टीरिया की जो क्लास है बेसिकली जिसका ऑर्डर एक्टिनोमाइसिटेल है, ये बहुत ही ज़्यादा इकोनॉमिक सिग्निफिकेंस रखता है, चाहे वो मेडिकल पॉइंट ऑफ व्यू से ले ले या फिर दूसरे कमर्शियल वैल्यू की उससे ले ले, तो ये हमारे लिए बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। ओके, इसके अलावा ये हमें एक और जहाँ फ़ायदा पहुँचा रहे तो कुछ ऐसे भी हैं जो पैथोजेनिक हैं, यानी कि जो डिजीज़ क्रिएट करते हैं ह्यूमंस में। ओके, और अगर हम बेनिफिशियल इसके बैक्टीरिया की बात करें तो इसमें से ही यही वो बैक्टीरिया है जिससे हमें एंटीबायोटिक्स भी मिलता है। जैसे कि इसका एक जीनस है स्ट्रेप्टोमाइसिस, तो ये एक नोटेबल सोर्स है एंटीबायोटिक्स का। अब देखिए, मैंने आप लोगों को बताया कि ये इकोनॉमिकली हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट हैं, क्योंकि इनसे हमें, हमने पिछले सेगमेंट में देखा कि इनसे हमें एंटीबायोटिक्स भी मिलते हैं, ये देखा था ना। इसके अलावा ये पता है आप लोगों को कि एग्रीकल्चर में भी हमें बहुत ही ज़्यादा ये हेल्प करते हैं, क्योंकि इनका जो कंट्रीब्यूशन है जो सॉइल को एक तरह से उसकी उर्वरा शक्ति बढ़ाने में ये एक तरह से हेल्प करता है। जैसे इसमें जो ये बैक्टीरिया हैं ये किसी भी ऑर्गेनिक मैटर को ये डिकम्पोज कर सकते हैं और डिकम्पोज होने की वजह से उसको स्मॉल मॉलिक्यूल्स में ये ब्रेक डाउन कर देते हैं, जिसकी वजह से उसको प्लांट ईजिली उसको ले सकते हैं और इस वजह से जो जो सॉइल है उसकी उर्वरा शक्ति बढ़ जाती है। ओके, तो ये इनका एक कैरेक्टरिस्टिक फीचर है जिसकी वजह से ये हमें एग्रीकल्चर में भी ये हमें हेल्प करते हैं। ओके, और इनका एक और नेचर है कि ये सिम्बायोटिकली ये प्लांट्स के साथ में ये उनके रूट्स में ये रह सकते हैं सॉइल के अंदर। ओके, तो इसमें क्योंकि ये प्लांट्स में सम प्लांट्स के नोड्यूल्स में भी ये रह सकते हैं, जैसे बैक्टीरिया है फ्रैंकिया, तो ये वहाँ पे रह के नाइट्रोजन फिक्सिंग का काम करता है और ये सिम्बायोटिक एसोसिएशन के साथ में प्लांट के साथ में रहता है। ओके, तो इस तरह से ये जो नाइट्रोजन है उसको भी फिक्स करने में ये हेल्प करता है। तो आप समझिए कि ये किस तरह से जो है प्लांट्स को नाइट्रोजन उपलब्ध करा रहा है और साथ ही जो प्लांट है वो इसको रहने के लिए जगह दे रहे हैं और बाकी इसको जो नीड है वो इसको फुलफिल कर रहे हैं। तो इस तरह से ये नाइट्रोजन फिक्सिंग में हेल्प कर रहा है। इसके अलावा कुछ इसके और भी जो मेंबर्स हैं इस actinomycetes के, उसमें जैसे जीनस माइकोबैक्टीरियम है, ये एक इम्पॉर्टेंट एक pathogen भी है। ओके, इसके अलावा इनका जो कैरेक्टरिस्टिक फीचर है वो है नॉन मोटाइल। तो ये नॉन मोटाइल है, इसमें आपको किसी भी तरह का फ्लैजिला आपको नहीं दिखाई देगा कि ये इजीली ये मूव नहीं कर सकते हैं। ओके, और इसके अलावा ये जो जियोस्मिन नाम का एक केमिकल है उसको ये प्रोड्यूस करते हैं। इसकी वजह से मिट्टी में या पानी में जहाँ पे भी ये होंगे उसमें एक अर्दी लाइक, मतलब मिट्टी की तरह की सुगंध या उस तरह की महक उसमें आपको मिलेगी जहाँ पे ये होंगे। ओके, तो ये प्रोड्यूस करते हैं जियोस्मिन। तो ये ओडर जो है वो जियोस्मिन की वजह से है। ओके, इसके अलावा आपको पता ही है कि ये रॉड शेप्ड बैक्टीरिया हैं और रॉड शेप्ड क्यों है, क्योंकि इनका जो रॉड शेप्ड अरेंजमेंट है वो इनके फिलामेंटस होने की वजह से, क्योंकि ये फिलामेंटस बैक्टीरिया है ना, तो इसी वजह से फिलामेंट ही क्या है, रॉड शेप्ड है, इस वजह से ये रॉड शेप्ड बैक्टीरिया है। और इसके अलावा ये एनारोबिक कंडीशन में और फैकल्टेटिव एरोबिक कंडीशन में रहने वाले बैक्टीरिया है। ओके, एनारोबिक जहाँ पे कि इनको ऑक्सीजन की जरूरत नहीं है अपनी ग्रोथ के लिए, और इसके अलावा एरोबिक जहाँ पे कि इनको अपनी जो अपनी ग्रोथ के लिए इनको ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट रहती है। ओके, और इसके अलावा फैकल्टेटिव एरोब है ये, जहाँ पे कि इनको अपने जीने के लिए इनको ऑक्सीजन की ज़रूरत है, लेकिन बहुत ही ज़्यादा मतलब इसके रिक्वायरमेंट अगर सपोज वहाँ पे ऑक्सीजन नहीं भी है तो भी ये जी जाएंगे। ओके, तो इस तरह के बैक्टीरिया हैं। इसके अलावा इसमें एक जीनस है नोकार्डिया। ओके, तो ये नोकार्डिया जो है एक ऑब्लिगेट एरोबिक बैक्टीरिया है जो कि एक सॉइल ऑर्गेनिज्म है, सॉइल में पाए जाने वाला ये ऑर्गेनिज्म है। और फ्रैंकिया के बारे में तो मैंने आपको बताया कि फ्रैंकिया, ओके, फ्रैंकिया के बारे में बताया था ना, नाइट्रोजन फिक्सिंग ये बैक्टीरिया लेग्यूमिनस प्लांट्स के लेग, जो लेग्यूम है, जो नोड्यूल्स टाइप जो स्ट्रक्चर होता है प्लांट के रूट्स में, वहाँ पे रहने वाला ये बैक्टीरिया है। ओके, और ये माइक्रो एरोफिलिक एक बैक्टीरिया है और वहाँ पे सिम्बायोटिकली ये रहता है और उनके लिए नाइट्रोजन फिक्स करता है। तो ये इसके कुछ कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स हैं actinomycetes के।
स्टूडेंट्स, actinomycetes के बारे में एक और बड़ा इंटरेस्टिंग फैक्ट है, वो ये है कि ये जो कॉम्प्लेक्स पॉलीमर्स हैं जैसे काइटिन, लिग्निन या सेलुलोज, इनमें भी अपना ये एक रोल प्ले करते हैं इन कॉम्प्लेक्स पॉलीमर्स को तोड़ने में। ओके, और इनको तोड़ते हुए ये एक तरह से बायो कंट्रोल करते हैं जैसे जो दूसरे बैक्टीरिया हैं या फंगाई का, और इनका ये बायो कंट्रोल कैसे करेंगे, वहाँ पे ये एंटी माइक्रोबियल एजेंट्स की तरह ये वर्क करते हैं और कई बार ये जो स्टोर्ड फूड है वहाँ पे भी उस फूड को भी ख़राब करने में इनका बड़ा रोल रहता है। सो फ्रेंड्स, जो actinomycetes है ये हमारे लिए बेनिफिशियल तो है ही है, इसके अलावा ये पैथोजेनिक भी है। ओके, तो ये जो प्रोकैरियोट्स हैं, ये प्रोकैरियोटिक जो बैक्टीरिया हैं, ये कई तरह के मेटाबॉलिक प्रोडक्ट्स को भी ये सिंथेसाइज करते हैं, जैसे एंटीबायोटिक्स हैं, पिगमेंट्स हैं। अगर हम इनके बेनिफिशियल व्यू की अगर हम बात करें या पॉइंट की बात करें तो ये एंटीबायोटिक प्रोड्यूस कर रहे हैं हमारे लिए जो बेनिफिशियल है। इसके अलावा डिफरेंट पिगमेंट्स और एंजाइम इनहिबिटर्स और इसके अलावा जो बायोटेक्नोलॉजिकली रेलिवेंट एंजाइम्स हैं उनको ये प्रोड्यूस करने में ये हेल्प करते हैं, जो कि हमारे लिए काफ़ी बेनिफिशियल होते हैं। ओके, लेकिन इनमें कुछ पैथोजेनिक भी हैं जो कि पैथोजेनिक हैं प्लांट्स के लिए, एनिमल्स के लिए या ह्यूमंस के लिए। ओके, अब जैसे प्लांट्स की अगर हम बात करें तो ये जैसे स्वीट पोटैटो है तो उसमें ये रॉट ऑफ स्वीट पोटैटो नामक ये एक बीमारी क्रिएट करता है जिससे कि ये उसे ख़राब कर देता है। इसके अलावा ह्यूमंस में तो इसके कई सारे जैसे डिजीजेस हैं, क्योंकि ये ह्यूमंस में कई जगह पाया जाने वाला ये बैक्टीरिया है और ह्यूमंस के जहाँ जहाँ भी कैविटीज़ हैं वहाँ वहाँ पे ये पाया जाने वाला बैक्टीरिया है। तो ये ट्यूबरकुलोसिस, पैराट्यूबरकुलोसिस और माइसिटोमस, actinomycosis, इसके अलावा एलर्जिक न्यूमोनियास, ओके, न्यूमोनियास भी ये प्रोड्यूस करता है। इसके अलावा ये और भी कई अलग-अलग तरह के एब्सेसेस यानी कि घाव ये हमारी बॉडी के अंदर ये पैदा करता है और ये सब actinomycetes की वजह से होता है। ओके, अगर हम इसकी जो actinomycosis की अगर हम बात करें तो, तो आपको पता है कि हमारी जो बॉडी के जो सॉफ्ट टिश्यूज़ हैं वहाँ पे ये यूजुअली पाया जाता है, जैसे हमारे माउथ है, नोज़ है या थ्रोट है, लंग्स हैं या स्टमक या फिर हमारे इंटेस्टाइन, तो ये यहाँ पे पाया जाता है। और अगर इन जगहों पे अगर इनकी जो प्रोटेक्टिव लाइनिंग है अगर वहाँ पे कहीं पे घाव हो गया तो वहाँ के जरिए ये हमारे जो उस अंग को ये आसानी से ये वहाँ पे अपने घाव एब्सेसेस ये क्रिएट करते हैं और actinomycosis ये प्रोड्यूस करते हैं। और इनकी वजह से पता है हमें फीवर हो सकता है, हमारा वेट लॉस हो सकता है, लम्स हो सकते हैं हमारी नेक में या फेस में। इसके अलावा हमारी जो कफ है वो बन सकता है, चेस्ट पेन होता है और भी कई अलग-अलग तरह के इसके symptoms हैं actinomycosis के। तो चलिए आगे बढ़ते हैं।
आइए अब इनके शेप्स के बारे में भी जानें। तो स्टूडेंट जो actinomycetes हैं ये जैसे कि मैंने अभी तक आपको बता ही दिया कि फिलामेंटस ब्रांचिंग फॉर्म में ये इस पैटर्न में ये ग्रो करते हैं और इसकी वजह से बहुत सारे इसमें फॉर्म्स जो है ये एक एक्सटेंसिव एक कॉलोनी फॉर्म में ये दिखाई देते हैं या माइसीलियम कह सकते हैं उसको, उस फॉर्म में ये दिखाई देते हैं। और माइसीलियम से जब ये ब्रेक होंगे तो ये रॉड शेप्ड या फिर कोकी शेप्ड ये बनाते हैं। ओके, और कुछ इनमें इस तरह की स्पीशीज हो सकती हैं जो रॉड शेप्ड या कोकी फॉर्म की हो सकती है। ओके, जैसा कि हमने स्टार्टिंग की जो पिक्चर थी उसमें हमने देखा था ना कि उसमें आपको कोकी फॉर्म भी दिखाई दिए थे, आपको माइसीलियम भी दिखाई दिया था ब्रांच्ड। ओके, और बहुत सारी जो जेनरा हैं वो इसकी ये स्पोर्स फॉर्म करती हैं और उन्हें हम कहते हैं स्पोरेंजिया। ओके, और स्पोर्स वाले केसेस में ये जो स्पोर्स हैं ये एरियल हाइफी यानी कि जो ऊपर ज़मीन के ऊपर जो हाइफी इसके होंगे वहाँ पे ये स्पोर्स फॉर्म में ये रहेंगी ये हाइफी। ओके, और इसके अलावा जो कॉलोनी है वो सरफेस पे वो फ्री रहेगी इन्वायरमेंट में। ओके, यानी कि सरफेस पे लगी हुई और ऊपर की ओर वो आपको खुली हुई आपको दिखाई देती है। यहाँ पर इस सेगमेंट में आपको डिफरेंट actinomycetes आपको दिखाए गए हैं। तो जो पहला फिगर है आप उसको देखेंगे, इसमें है ये स्ट्रेप्टोमाइसिस ये जीनस है। तो आप यहाँ पे देखिए जो इसके स्पोरेंजियम है, स्पोरेंजियम यानी कि स्पोर्स फॉर्म में ये रिप्रोड्यूस कर रहे हैं और एक के ऊपर एक आपको ये दिखाई दे रहे हैं। ओके, और ऊपर एनवायरनमेंट की ओर ऊपर एरियल में यानी कि ज़मीन से ऊपर आपको ये इस तरह के आपको दिखाई देते हैं और ये कोकी फॉर्म में है। ठीक है, तो दूसरे में आप देखिए दिखाया है actinomycetes बैक्टीरिया। तो ये जब किसी कल्चर में या कहीं पे अगर ये ग्रो करेंगे तो आपको ये पूरा एक वाइट कलर में आपको ये इस तरह से दिखाई देंगे या ये पाउडरी फॉर्म में आपको एक तरह से दिखाई देते हैं और ये पूरी इसकी कॉलोनी है। इसी तरह से जो थर्ड फिगर है scanning electron micrograph of actinomycetes israelii, तो इसमें आप देखो इसके ये ब्रांच इसके माइसीलियम आपको दिखाई दे रहे हैं रॉड शेप्ड। ओके, तो ये इस तरह के ये बैक्टीरिया है और साथ ही आपको ये फिलामेंटस भी दिखाई दे रहे हैं। ओके, तो ये डिफरेंट इसके शेप्स हैं जो आपको देखने को मिलते हैं actinomycetes में। आइए अब इसके सेक्सुअल स्पोर्स जिसे कि कोनेडिया कहा जाता है उसके बारे में भी जान लें। तो स्टूडेंट जो ये कोनेडिया हैं ये हाइफी में ये प्रोड्यूस होते हैं कुछ actinomycetes जेनरा के। ओके, और ये मेनली जहाँ पे मिट्टी है, मिट्टी में ये स्पोरेंजियम के फॉर्म में ये दिखाई देंगे और जिसमें कि बहुत सारे आपको स्पोर्स दिखाई देते हैं। ओके, जैसा कि आपको ये स्ट्रेप्टोमाइसिस में भी आपको दिखाया गया है। और कुछ कॉलोनीज जो हैं वो पाउडरी फॉर्म में ये किसी सरफेस पे आपके सरफेस के ऊपर आपको ये दिखाई देती हैं या किसी कल्चर मीडिया के ऊपर आप लोगों को ये दिखाई देती हैं। अगर ये बायोटेक्नोलॉजी लैब में अगर इसे कल्चर किया जाए तो ये पाउडरी फॉर्म में ये दिखाई देंगी कल्चर मीडिया में। और ये जिस तरह की ये दिखाई देती हैं, ये जो एरियल स्पोर्स हैं कल्चर मीडिया के ऊपर ये रहेंगे, तो ये किस तरह के दिखाई देंगे वो यहाँ पे आपको दिखाया गया है। देखो स्ट्रेप्टोमाइसिस में भी आपको ये कोनिडिया ये दिखाए गए हैं और इसके अलावा जो सेकंड फिगर है उसमें आपको ये पाउडरी फॉर्म में दिखाया गया है actinomycetes बैक्टीरिया। और हाइफी फॉर्म में ये आपको ब्रांच्ड एंड ये फिलामेंटस आपको दिखाई देंगी। ओके, आइए अब क्लास एक्टिनोबैक्टीरिया के डिफरेंट ऑर्डर्स की बात करें। तो स्टूडेंट जो क्लास एक्टिनोबैक्टीरिया है इसको 16 ऑर्डर्स में इसको डिवाइड किया गया है। तो ये जो डिफरेंट 16 ऑर्डर्स हैं वो यहाँ पे मैंने दिए हैं, जैसे नंबर वन पे लिखा है एक्टिनोपॉलीस्पोरेल्स और इसी तरह से सेकंड में लिखा है एक्टिनोमाइसिटेल्स, देन थर्ड में बाइफिडोबैक्टीरियल्स। तो इसी तरह से पूरे जो इसके 16 जो इसके ऑर्डर हैं वो यहाँ पे मैंने लिखे हैं, तो आप इनको और ज़्यादा आप इसके बारे में स्टडी कर सकते हैं। तो स्टूडेंट जो इसमें एक्टिनोमाइसिटेल्स हैं, ओके, ऑर्डर एक्टिनोमाइसिटेल्स, तो इसके मेंबर्स को कॉमनली actinomycetes कहा जाता है। तो ये बात आपको यहाँ पे याद रखनी है। आइए अब actinomycetes की जेनरा के बारे में भी बात कर लें। तो आपको जानकर हैरानी होगी कि जो actinomycetes है इसको 150 से भी अधिक जेनरा में इसको क्लासीफाई किया गया है। और जो ये क्लासिफिकेशन है मेनली ये दिखते कैसे हैं, इनका मॉर्फोलॉजिकल, इनका मॉर्फोलॉजी पे बेस्ड है, प्लस केमिकल क्राइटेरिया पे, यानी कि रासायनिक मापदंडों पे या मानदंडों पे आधारित है। और इसमें जो है नौ जो इसकी सेल वॉल है, सेल वॉल के कीमोटाइप्स को भी इसमें के बेस पे भी इनको डिफ्रेंशिएट किया गया है। और उसमें जो इसको कीमोटाइप है सेल वॉल का, बेसिकली डीएपी यानी कि डाई अमाइनो पिमेलिक एसिड आइसोमर, और उसके साथ ही जो अलग-अलग तरह के सेल वॉल में जो अमाइनो एसिड्स और शुगर्स प्रेजेंट रहते हैं उसके बेस पे इनको इतने अलग-अलग जेनरा में इनको डिवाइड किया गया है। या इन नौ जो इसके जो नौ डिफरेंट जो इसके वर्गीकरण के लिए इन्होंने वो किए हैं, इनके वर्गीकरण किए हैं या कैटेगरी की है सेल वॉल के बेस पे, तो इनको आधार लेते हुए इनको वर्गीकृत किया गया है। आइए अब actinomycetes के कुछ एरोबिक और एनारोबिक बैक्टीरिया के बारे में भी जानें। तो एरोबिक बैक्टीरिया वो जो ऑक्सीजन की प्रेजेंस में जो ग्रो करते हैं और एनारोबिक वो जो CO2 की प्रेजेंस में ग्रो करते हैं। ओके, तो जिनकी जैविक क्रियाएं CO2 की प्रेजेंस में पूरी होती है तो उन्हें हम कहेंगे एनारोबिक बैक्टीरिया। ओके, तो स्टूडेंट जो ऑर्डर एक्टिनोमाइसिटेल्स है ये इनमें जो है फाइलोजेनेटिकली डाइवर्स ये हैं। ओके, ये बैक्टीरिया फाइलोजेनेटिकली डाइवर्स हैं, लेकिन मॉर्फोलॉजिकली चाहे वो एरोबिक हैं या एनारोबिक बैक्टीरिया हैं, ये एक ही तरह की चीज़ें शो करते हैं। जैसे ये फिलामेंटस ब्रांचिंग स्ट्रक्चर्स होते हैं और जिनमें फ्रेगमेंट्स होते हैं, और ये फ्रेगमेंट्स बैसिलरी फॉर्म में हो सकते हैं, मतलब फ्रेगमेंट यानी कि कटाव। ओके, तो ये कटाव जो है बेसिलरी फॉर्म में हो सकते हैं या रॉड शेप जिसको हम कह रहे हैं, या फिर कोकी फॉर्म में हो सकते हैं। ओके, अब जो ये एनारोबिक बैक्टीरिया है, एनारोबिक जो जेनरा है, इसमें मेनली यहाँ पे मैंने मेडिकली इंपॉर्टेंट इन जो इसके जीनस हैं उसको इंक्लूड किया है, जैसे एक्टिनोमाइसिस है या एरेक्निया है या फिर रोथिया है या बाइफिडोबैक्टीरियम है। तो ये जो बैक्टीरिया है ये एनारोबिक जेनरा है। और इसके अलावा जो एरोबिक actinomycetes हैं इनमें जो है काफ़ी ये इनकी मात्रा काफ़ी बड़ी है, ये डाइवर्स ग्रुप हैं ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया के। और इसमें मेनली कुछ यहाँ पे जेनरा मैंने ली हैं, जैसे गॉर्डोनिया है या नुकार्डिया है या रोडोकोकस, ये अलग-अलग ये जीनस हैं, ये बैक्टीरिया एरोबिक actinomycetes हैं। आइए अब actinomycetes में जो एंटीबायोटिक्स प्रोड्यूस करने वाली जो जीनस है उसकी बात करें तो स्टूडेंट आप लोगों को ये जानकर बड़ा आश्चर्य होगा कि जो actinomycetes हैं ये एक अटूट स्रोत है एंटीबायोटिक्स का। ओके, यानी कि सबसे ज़्यादा वैरायटी ऑफ जो हमें एंटीबायोटिक्स हैं वो हमें actinomycetes से मिलती हैं। और इसमें जो अधिकांश जो एंटी माइक्रोबियल या रोगाणुरोधी जो बनाए जाते हैं उसका मेन सोर्स जो है actinomycetes ही है। ओके, और बेसिकली जो ये एंटी माइक्रोबियल जो बनाए जा रहे हैं उसका जो बेसिक स्रोत है वो जीनस है स्ट्रेप्टोमाइसिस। तो स्ट्रेप्टोमाइसिस से जो क्लिनिक में इस्तेमाल होने वाले जो डिफरेंट काइंड्स ऑफ जो ड्रग्स हैं, जैसे बीटा लैक्टम और दूसरा जो ड्रग है वो है टेट्रासाइक्लिन्स हैं या मैक्रोलाइड्स हैं, इसके अलावा अमाइनो ग्लाइकोसाइड्स हैं या फिर ग्लाइकोपेप्टाइड्स हैं। तो ये डिफरेंट काइंड्स ऑफ जो ये एंटी माइक्रोबियल जो ड्रग्स हैं वो आज भी बड़ी तादाद में ये यूज़ होते हैं और बनाए जाते हैं। तो स्टूडेंट जो actinomycetes बैक्टीरिया का जो जीनस स्पेशली स्ट्रेप्टोमाइसिस है ये मेजर प्रोड्यूसर है बायोएक्टिव कंपाउंड्स को बनाने वाला एक मेजर सोर्स है। ओके, जिसे कि बायोटेक्नोलॉजी इंडस्ट्री में जिसे बहुत ही ज़्यादा यूज़ किया जाता है इस कंपाउंड को बनाने के लिए। अब आप सोचिए कि ये एक तरफ तो ये एंटीबायोटिक्स तो बना ही रहे हैं और ऐसी ऐसी एंटीबायोटिक ड्रग्स जिन्हें जो कॉमन डिजीजेज हैं उसके अगेंस्ट यूज़ कर रहे हैं, इसके अलावा कैंसर के लिए भी जो ड्रग्स हैं इसके थ्रू वो बनाई जाती हैं। कैंसर पेशेंट्स को भी इससे मिलने वाले ड्रग्स को दिया जाता है, इससे मिलने वाले एंटीबायोटिक्स को दिया जाता है। तो स्टूडेंट इसकी जब जीनोम या जीनोम सीक्वेंसिंग जब की गई तो उससे ये बात सामने आई कि इसमें और भी ज़्यादा पोटेंशियल है स्ट्रेप्टोमाइसिस स्पीशीज़ में वैल्यूएबल सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स को प्रोड्यूस करने की इसमें बहुत ही ज़्यादा कहना चाहिए कि क्षमता है और कहीं ज़्यादा क्षमता है जिसे कि अभी तक हमने समझा नहीं है और इससे हम और भी बहुत ज़्यादा इससे हम लाभ उठा सकते हैं।
इस सेगमेंट में आपको अवेलेबल एंटीबायोटिक्स जो actinomycetes से मिलते हैं और किन स्पीशीज़ से मिलते हैं वो यहाँ पे दिए गए हैं। जैसे एक तरफ एंटीबायोटिक्स के नेम लिखे हैं और दूसरी तरफ उस स्पीशीज़ का नाम लिखा है जिससे ये मिलते हैं। जैसे सिफेलोस्पोरिन्स हैं, ये स्ट्रेप्टोमाइसिस क्लेवली जेरस से मिलता है, स्पीशीज़ ये है इसकी। उसी तरह से सेकंड में है टेट्रासाइक्लिन्स, ये स्ट्रेप्टोमाइसिस स्पीशीज़ से मिलने वाला या जीनस से मिलने वाला ड्रग है। और इसके अलावा क्यूनोलोन है, क्यूनोलोन actinomycetes माइसिटी स्यूडोनोकार्डिया स्पीशीज से मिलने वाला ये एंटीबायोटिक है। फोर्थ में है मैक्रोलाइड्स, ये भी स्ट्रेप्टोमाइसिस जीनस से मिलता है। इसके अलावा फिफ्थ में लिखा है लिंकोमाइसिन एंड क्लिंडामाइसिन, ये स्ट्रेप्टोमाइसिस लिंकोलेंसिस से ये मिलता है ये एंटीबायोटिक। और इसके अलावा लास्टली फेनकोमाइसिन है, ये स्ट्रेप्टोमाइसिस स्पीशीज से मिलने वाला एंटीबायोटिक है। ओके, तो ये कुछ अवेलेबल एंटीबायोटिक्स हैं। इसके अलावा और भी बहुत सारे हैं, अगर आप इसको स्टडी करेंगे ना तो ये सिर्फ ये पंद्रह मिनट में या बीस मिनट में ख़त्म होने वाला लेक्चर नहीं है। आप जितना ज़्यादा इसके बारे में खोजेंगे आपको नई नई बातें, नई नई चीज़ें आपको इसके बारे में पता चलेंगी। तो बेसिकली यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं कि आपको एक तरह से बेसिक नॉलेज ही यहाँ पे उसके बारे में दे रहे हैं ताकि आपको कुछ तो जानकारी हो उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट के बारे में। आइए अब कुछ डिजीज़ कॉजिंग actinomycetes बैक्टीरिया की बात करें, यानी कि जो बीमारियां फैलाते हैं उन बैक्टीरिया की बात करें actinomycetes को जो बिलोंग करती हैं। ओके, तो इसमें कुछ जेनरा हैं जैसे जेनरा गॉर्डोनिया, नुकार्डिया और तीसरी जेनरा है रेडोकोकस। तो ये तीन जीनस ये मानी गई हैं कि ये सबसे ज़्यादा इन्फेक्शन क्रिएट करने वाली जीनस हैं। और इन्वायरमेंट में ये या नेचुरल इन्वायरमेंट में ये वाइडली डिस्ट्रीब्यूटेड हैं, मतलब कि खूब पाई जाती हैं। और बेसिकली जो इनका इन्फेक्शन है वो सॉफ्ट टिश्यूज़ में, स्किन में या जॉइंट्स में, या वो ह्यूमन बीइंग जिनका जो इम्यून सिस्टम है वो बहुत वीक होता है, तो ऐसे पेशेंट में ये बहुत ज़्यादा अपना इन्फेक्शन फैलाते हैं। ओके, तो ये एक तरह से अपॉर्चुनिस्टिक पैथोजेंस है, यानी कि जब इनको अपॉर्चुनिटी मिलती है, यानी कि जैसे ही ह्यूमंस के अंदर का इन्वायरमेंट इनके रहने लायक हो जाता है, तो ऐसे में ये अपना इन्फेक्शन फैलाना शुरू कर देते हैं। ओके, और बेसिकली जब पोस्ट ऑपरेशनल जो स्टेज होती है, यानी कि ऑपरेशन के बाद ह्यूमंस ऐसे पेशेंट, उनमें ये अपना इन्फेक्शन फैलाने में इनको आसानी होती है, या ये हॉस्पिटल एक्वायर्ड भी हो सकते हैं, या हॉस्पिटल से भी फैलने वाले ये इन्फेक्शन है। ओके, सो स्टूडेंट, जो एक्टिनोमाइसिस की अगर हम थर्टी स्पीशीज़ की बात करें एक्टिनोमाइसिस में जो पाई जाती हैं, तो उनमें से आठ स्पीशीज जो हैं या आठ जीनस ह्यूमंस में डिजीज कॉज करती हैं। ओके, तो out of thirty eight species they can cause disease in humans. और ये स्ट्रिक्टली एनारोबिक बैक्टीरिया है, यानी कि इन्हें अपनी ग्रोथ के लिए कार्बन डाइऑक्साइड की ज़रूरत होती है। ओके, तो उसकी प्रेजेंस में ये अपना ग्रो करती हैं। तो इसमें बेसिकली जो आठ स्पीशीज़ हैं वो हैं एक्टिनोमाइसिस इजराइली, एक्टिनोमाइसिस गेरेंसेरी और इसके अलावा एक्टिनोमाइसिस ओडंटोलिटिकस, ए निस्लुंडी, ए मेयेरी, ए विस्कोसस, ए पायोजेनस और ए जियोजी है। ओके, लेकिन इनमें से भी सबसे ज़्यादा जो डिजीज़, जो कॉमनली डिजीज़ कॉज करता है ह्यूमंस में वो है ए इजराइली। इनके अलावा दो और जीनस है जैसे प्रोपायोनी बैक्टीरियम प्रोपायोनिकम और दूसरा है बाइफिडोबैक्टीरियम डेंटियम। तो ये दो स्पीशीज़ भी जो हैं चिकित्सकीय रूप से अप्रभेद्य संक्रमण से यानी कि, अ, संक्रमण फैलाने से, ये भी आप, उम, डिजीज़ फैलाने से ये जुड़ी हुई हैं। ओके, तो ये कुछ यहाँ पे, अ, actinomycetes के कुछ स्पीशीज़ हैं जो ह्यूमंस में, अ, pathogenic effect के लिए जानी जाती हैं। सो फ्रेंड्स, एक्टिनोमाइसिस, अ, या दूसरा जो प्रोपायोनी बैक्टीरियम है या फिर बाइफिडोबैक्टीरियम है, ये प्रिंसिपल स्रोत है कह सकते हो ह्यूमंस में इन्फेक्शन फैलाने के लिए। और जबकि अट्ठानवे से निन्यानवे परसेंट ऑफ एक्टिनोमाइसिस जो है ये नॉन स्पोर फॉर्मिंग एनारोबिक या फिर माइक्रो एरोफिलिक बैक्टीरिया, बैक्टीरियल स्पीशीज़ हैं जो जीनस एक्टिनोमाइसिस को ये बिलोंग करती हैं और, अ, ये पैथोजेनिक है। चलिए थोड़ा सा अभी नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया के बारे में भी जान लें, जैसे फ्रैंकिया के बारे में। तो मैंने जैसे आपको बताया कि ये एक ग्राम पॉजिटिव actinomycetes है और ये इसका जीनस फ्रैंकिया है और ये डाइएजोट्रॉफिक बैक्टीरिया है और ये नाइट्रोजन फिक्सिंग में यानी कि जो प्लांट्स के रूट नोड्यूल्स हैं वहाँ पे ये नाइट्रोजन फिक्सिंग में ये हेल्प करता है और वहाँ पे ये एक फ्री लिविंग स्टेट में ये रहता है। ओके, और बेसिकली जो डाइकोटिलेडोनस एंजियोस्पर्म है वहाँ पे उन लोगों को या उन प्लांट्स को ये नाइट्रोजन फिक्सिंग में ये हेल्प करता है। ओके, बस। तो स्टूडेंट ये था आज का लेक्चर actinomycetes पे। तो आई होप ये आपको हेल्प करेगा। Thank you.